मोरी सरकार ने शिक्षकों के विदेशी युनिवर्सिटी में जाने का रास्ता साफ कर दिया है कैबिनेट ने ज्यान कारिक्रम के अगले चरम की मंजूरी दे दी है अब भारती शिक्षकों को दुनिया भर की युनिवर्सिटी में भेजा जाएगा क्या है पूरा मामला देखिए इस रिपोर्ट में प्रधानमंद्री नरेन मोदी ने शिक्षा के सुधार के लिए बड़े स्तर पर बदलाव करने का सोचा है इसके लिए मानफ संसादन विकास मंत्राले ने कई उजनाओं पर काम करना शुरू कर दिया है मानफ संसादन विकास मंत्राले ने ग्लोबल इनिशेटिव औफ एकैडमिक नेटवर्क यानि ज्यान कारिक्रम के तहट भारतिय शिक्षकों को भी दुनिया भर के युनिवर्सिटी में भीजने का फैसला किया है ज्यान कारिक्रम के इस अगले चरण को अमली जामा पहनाने के लिए मंत्राले ने तैयारी शुरू करती है अभी इस कारिक्रम के तहट सिर्फ विदेशी शिक्षकों को भारत बुलाया जाता है विदेशी शिक्षक देश के उच्छ शिक्षन संस्थानों में एक तैस समय तक पढ़ाते हैं इस कारिक्रम के तहत पिछले साल 800 से ज्यादा विदेशी शिक्षक भारत आये थे लेकिन ग्यान कारिक्रम के अगले चरण के तहट विदेशी संस्थानों में कुछ समय के लिए पढ़ाने के इच्छुख भारतिय उच्छ शिक्षन संस्थानों के शिक्षकों से प्रस्ताव मांगे गए हैं अगर ग्यान कारिक्रम का नया चरंड सफल रहा तो विदेश में भारतिय शिक्षकों के लिए नई राह खोलेगी विविदेशी संस्थानों के अध्यन के तरीकों को अच्छे से समझ सकेंगे जो बाद में उनके संस्थानों को उसी स्तर पर खड़ा करने में मददकार साबित होगा बता दें कि पहले किसी भी विश्व विद्यालय या संस्थान को विदेशी शिक्षकों को बुलाना अत्वा अपने शिक्षकों को विदेश भेजने के लिए UDC और मंत्रालय स्तर पर अनुमती लेनी होती थी इसमें संस्थानों का काफी समय खराब होता था साथ ही उन्हें एक लंबी प्रक्रिया से भी गुजरना पड़ता था ज्यान कारिक्रम की शुरुवात के बाद विदेशी शिक्षकों को बुलाने की प्रक्रिया आसान हो गई अब संस्थानों को इसके लिए सिर्फ ओनलाइन अनुरोध करना होता है जो सीधे संबंदित संस्थान तक तो भेजती आ जाता है बाद में शिक्षकों की उपलबदिता के आधार पर उनका कारिक्रम तै किया जाता है हालकि भारतिये शिक्षकों के सामने विदेश जाने की प्रक्रिया में अब भी परिशानी थी लेकिन ग्यान कारिक्रम के नई चरण के जरिये इस परिशानी को खत्म किया जाएगा मंत्राले ने ये सारी कवायत भारतिय विश्वविद्यालियो और उच्छे शिक्षन संस्थानों को विश्वस्तरी रैंकिंग में पहुचाने के लिए शुरू की है पूर्री सरकार ने भारत की शिक्षा विवस्था में सुधार के रास्ते में आने वाली सभी परिशानियों को खत्म करने का फैसला लिया है एक एक करके हर तरह की बाध़ाओं को दूर किया चा रहा है ज्यान कारिक्रम के अगले चरण में भारतिय शिक्षकों को विदेशी संस्थानों में जाने का रास्ता साफ किया जाएगा इसके कारण इन्हें नए तरीकों की जानकारी भी मिलेगी जिसका फायदा भारतिय संस्थानों को मिलने वाला है इसी तरहों की खबरे में आपके लिए लाती रहूंगी तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करे हमारे चानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे विडियो के नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णने के लिए शुक्रिया